बिस्मिल्ल्य रुक्मान रहीम तो अब हम लोग अपना स्टार्ट करते हैं प्रेजंट कॉंटिन्यूस टेंस को प्रेजंट का इस्तमाल हम लोग कहां भी करते हैं इसको देखने के लिए सबसे पहले यहां पे मैंने इसके एक पिक्टोरियल डायग्राम बना दी है इन इस पिक्टोरियल डायग्राम यो एक प्रेजंट कॉंटिन्यूस टेंस जो होता है वह हम हलिया जितनी भी चीज़े होती हैं जो प्रेजंट ली ओन गोइंग हो रही होती हैं जो अभी फारिवन पर मैं पढ़ा रहा हूं आप लोग मुझे सुन रहे हैं यह सारी टेंस और प्रेजंट सिंपल टेंस में डिफ्रेंस क्या है जी यह एक छोटा सा डिफ्रेंस है जो आपको लाजमी पता होना चाहिए ताकि आपके अकडेमिक या आपके टीचर जब आपसे पूचे कि बरहाल दोनों ही प्रेजंट टेंस हैं इन दोनों का इस्तमाल कहां भी जाता है तो आपके पास इसका आंसर भी हो तो वो आंसर ऐसे है कि प्रेजंट सिंपल टेंस जी हां for example if we take the example of one sentence and that sentence is I play cricket I play cricket present simple tense है और present simple tense जो है उसका इस्तमाल हम लोग कहां के करते हैं कोई अपनी routine बताने के लिए या habit करने के लिए तो इसका मतलब क्या हुआ कि I play cricket जो है वो उसकी एक habit के मतलिक बात हो रही है वो उसकी एक routine के मतलिक बात हो रही है और वो routine permanent situation है जी हां present indefinite या present simple tense के इस्तमाल हम लोग अपनी permanent situation बताने के लिए करते हैं और present continuous का इस्तमाल हम अपनी temporary situations को बताने के लिए करते हैं for example I play cricket present simple tense है और वो एक permanent situation है वो cricket regular basis पे खेलता रहता है लेकिन I am playing cricket ये present continuous है और इसका मतलब क्या बनता है इसका मतलब ये बनता है कि मैं cricket खेल रहा हूं एक ongoing activity हो रही है वो जल्दी खतम भी हो जाएगी तो ये एक temporary situation है दोनों tenses के दरम्यान का फर्क भी मैंने आपको यहां पे बता दिया तो I hope ये आपके लिए बड़ा ही मददगार साबित होगा helpful साबित होगा और now move down to the present continuous tense present continuous tense में क्या होता है उसका structure क्या है उसके interrogatives कैसे बनाने है उसके negative कैसे बनाने है उसकी examples को कैसे करना है उर्दू में क्या पहचान है अंग्रेजी में उसकी क्या पहचान है उसमें कौनसे वर्द का इस्तमाल करना है कौनसे वर्द का इस्तमाल नहीं करना उसके इंदर कौन से signaling words इस्तमाल किया जा सकते है complete detail में आज हम इस वीडियो के अंदर उसको discuss करेंगे तो kindly इस वीडियो को पूरा आप दीखिएगा ताकि आप कोई भी डिटेल इसमें से मिस्स ना कर सकें इसी दीखे से अब हम लोग चलते हैं इसके structure के उपर इसका formula क्या होता है सबसे पहले तो इसका formula कैसे होता है इसमें subject होता है इसमें helping verb होता है present simple times में हमारे पास helping verb नहीं था लेकिन यहां पे हमारे पर helping verbs आ जाते हैं helping verb क्या करते हैं जो verb की help करते हैं उसकी मदद करते हैं time duration को बताने के लिए इसी दीखे से यहां पे हमारे पर subject plus helping verb helping verb इसमें ismr का इस्तमाल किया जाता है यह आपके सामने लिखे हुए हैं ताकि आप इसको देख सकें जल्दी से verb की first form plus ing कुछ लोग इसे verb की fourth form भी कहते हैं but mostly हम verb first form plus ing कहते हैं प्लस इसमें object का इस्तमाल किया जाता है for example positive sentences मुस्त्वत जुमले कैसे बनाया जा सकते हैं example देखेगा I am playing cricket अब देखें I is a subject helping verb is an and verb one plus ing is playing and the object is cricket so now our sentence is complete and that sentence is present continuous tense अच्छा जी दूसरे हम sentence की तरफ चलते हैं अली is a subject helping verb is verb plus ing that is reading and we have the object that is a book so now second sentence is also completed this is a positive sentence and we have made it अब हमारे पास जा है वो verb की first form के साथ ing इसके साथ आ रही है और इसमें का इस्तमाल करके present continuous tense बना रहे हैं हम लोग अब यह देखेगा negative कैसे बनाने है मनफी जुमले कैसे बनाने मनफी जुमले बनाने के लिए simply हम not का इस्तमाल करेंगे और not का इस्तमाल कहां पर करेंगे helping verb के बाद में followed by the helping verb I am not playing cricket मैं cricket नहीं खेल रहा तो I am not helping verb के पाद not लगाएंगे तो आपकी negative sentences बन जाएंगे और अगर आपने interrogative बनाने हैं सवाल यह जुमले बनाने हैं questioning करनी है तो उसके लिए क्या करेंगे helping verb को आप subject से भी पहले ले आएंगे आपने subject से पहले helping verb को उठाके ले आएंगे तो आपके पास क्या होगा आपके interrogative sentences बन जाएंगे present continuous में जैसे के are you playing cricket तो इसमें क्या किया हमने इसको आर को helping verb को उठाके शुरू में statement के शुरू में ले गए तो हमारे पास यह होगा are you playing cricket is early reading a book क्या अली जह है किताब पढ़ रहा है तो यह हमारे question form में बनाने के लिए helping verb को statement के शुरू में sentence के शुरू में ले जाते हैं और फिर उसके बाद देखीगा कि हमारे पास जो interrogative हैं एक तो हमारे पार negative interrogative होते हैं तो आप उसमें भी जह है इस अली नॉट रीटिंगा बुक नेगेटिव इंटारोगेटिव सकते हैं लेकिन एक इंटारोगेटियम के ऐसे भी होती हैं जिसके इनदर बुभी है वर फेमली कहों सी होती है what, where, why, when, इस वो इस वायो होते हैं ये वह सारे स्टार्ट लिए होते हैं और जो डब्ली है से स्टार्ट हो रहे होते हैं आप imagine करें कि ये एक तरहां के वो dawn है वो बदमाश है जो किसी भी sentence में आता है तो सबसे पहली position ले ले लेते हैं सबसे पहले आ जाते हैं तो ये वो उससा के आप जिसे हम कहते हैं ना बदमाश हैं ये शुरू में आ जाते हैं ये और कोई place ने लेगे second place, third place ये हमेशा first of the sentence आपके पास आ रहे होंगे जैसे के ये देखें जब कभी आप उसका sentence बनाएंगे तो helping verb से भी ये पहले आ जाएंगे question में जैसे हमने बात कि subject से पहले helping verb बाता सवालिया में और अगर आपके बार wh family का कोई आ जाएगा तो आप उसको wh family को सबसे पहले even के helping verb जो सवालिया बनाने के लिए इसमाल किया उससे भी पहले आपने इसमाल करता है जैसे के where is he going अब देखें wh family में हमारे पास where आया इसको हमने देख लिया अब देखें is helping verb था ये इससे भी पहले आ गया he going how are they playing football ये football कैसे खें रहे हैं तो ये आपके पास थे कि अगर आपने सवालिया जमला बनाने है अगर आपने डबली एच फैमिली के साथ सवालिया जमला बनाने है negative sentences बनाने है negative interrogative sentence बनाने है positive sentences बनाने है उसका structure क्या है इसको हमने यहाँ पर टेल में डिसकास कर लिया कि हमरे पर present continuous को सवाल या अपनी statements कैसे बनानी है अब हम लोग आते है अर्दू में या हिंदी में इसकी क्या पहचान होती है अर्दू या हिंदी में किसी भी फिक्रे के आखर में रहा है रही है रही है आता है तो उसकी पहचान हमने रखी हुए है कि यह present continuous का tense होगा जैसे कि हमारे पार यह sentences है फहद गाना गा रहा है अलीना किताब पढ़ रही है उस्ताद क्लास में पढ़ा रहा है मैं क्रिकेट खेल रहा हूँ क्या तुम सो रहे हो तुम क्यों सो रहे हो यह जो statements है यह सारी के सारी present continuous tense में है इन statements को अब हम लो जह है वो translate करके देखते हैं सबसे पहले तो translation का एक है सबसे पहले आप vocabulary देखें और second में उसका tense देखें सबसे पहले vocabulary देखते हैं पहला sentence है मैं sentence बोल के थोड़ी दे रुख जाओंगा ताके आप अपनी तरफ सभी उसको translate का लें और अगर आप उसकी translation ठीक होती है तो इसका मतब है present continuous tense तो आपको भी सासा समझ आ रहा है सबसे पहले vocabulary को देखें फाहद गाना गाना फाहद क्योंके लड़के का नाम है तो इसलिए हम लोग फाहद फाहद ही रहेगा और इसके बाद हम लोग क्या करेंगे गाना गाने की English है song गा रहा है sing और रहा है से हमें पता चाहरा है यह present continuous है तो हम लोग क्या करेंगे इसके साथ ing लगा देंगे फाहद क्योंके फाहद एक singular है तो इसके साथ is आएगा is singing a song तो यह हमारे पास इस तरीके से यह translate हो जाएगा आप मेसे जिसने इसको सही देखा होगा या से बोला होगा उसके लिए एक मार्क बन जाता है अलीना किताब पढ़ यह अलीना क्योंके एक लड़की का नाम है तो अलीना इसी तरीके से रहेगा किताब की अंग्रेजी क्या होगी भूक नहीं की नौट पढ़ पढ़ने की होती है रीड और जो रहा है तो यह reading हो जाएगा तो हम क्या करेंगे इसको अब translate करते जाते हैं अलीना is not reading a book उस्ताद क्लास में पढ़ा रहा है teacher is teaching in the class मैं क्रिकेट खेल रहा हूं present continuous I am playing cricket क्या तुम सो रहे हो इसकी क्या होगी यह सवालिया जुमला है हमारे पास are you sleeping question mark क्या तुम सो रहे हो तुम क्यों सो रहे हो अब यह देखें यहां पर डबली अच फैमिली को इस्तिमाल करेंगे why are you sleeping तुम क्यों सो रहे हो पंखा तेजी से चल रहा है the fan is moving fast इस तरीके से जितने भी है जुमले हमारे पास sentences है उनका इस्तिमाल हम लोग अपने उर्दू translation या हिंदी translation के वाइज ऐसे करते हैं तो present tense का हमने देखा कि उसकी पहचान क्या है हमने देखा उसका फर्मूला क्या है उसको कहां पर इस्तिमाल किया जाता है present continuous और present indefinite में difference क्या है अब हम लोग इस slide के बाद next slide की तरफ चलते हैं जहां पर हम इसके English Usages की तरफ जाएंगे इसके main इस्तिमालाद कहां कहां पर होते हैं उसके मतलिक अब हम लोग detail में बात करेंगे so moved on to the next slide और next slide के अंदर हम लोग आज बात करेंगे present continuous के Usages कितने हैं तो आपके सामने मैंने यह Usages लिख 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 लिए हैं इस slide को अब हम लोग डिसकर्स करते हैं तो first and foremost जो इसका usage है वो यह है कि ongoing action को बताना जैसे कि action happening in the moment of speaking मेरे बोलते हुए या आपके काम करते हुए हालिया जो भी काम हो रहा है present जो भी हो रहा है उसको जब describe करना है तो उसे present continuous में बता रहे होते हैं एक temporary situation for example मैं अभी आपको पढ़ा रहा हूँ आप मुझे सुन रहे हैं यह temporary situation खत्म हो सकती है तो यहां पे एक action जो के moment of speaking में मतलिक बात करें जैसे के teacher is teaching in the class जो उस्ताद है वो class के अंदर पढ़ा रहा है यह हमारे पास teacher is teaching in the class I am teaching you in a live session आपके पास जिस तरीके से हम लोग बात करें teacher is teaching in the class Ali is reading a book Ali वो किताब पढ़ा है वो किताब खत्म हो जाएगी आदे घंटे घंटे के बाद एक दिन के बाद वो किताब का एक जो process है वो खत्म हो सकता है तो उसके लिए हम ongoing actions को बताने के लिए present continuous का इस्तमाल करते हैं यह चीज़ आपने कभी भी नहीं बोलने शी इस एटिंग डिनर राइट नाओ वो अभी जो है वो रात का खाना खा रही है तो यह एक moment एक temporary situation है उसको बताने के लिए ongoing जो है वो project को बताने के लिए ongoing जो activity है उसको बताने के लिए हम लोग present continuous का इस्तमाल करते हैं second हम लोग temporary situations के मतलिक इसका इसका इस्तमाल करते है temporary events को बताने के लिए कि जो हम for example a conditional किसम की चीज़ है he is studying a new language वो एक नई जबान जहाँ उसको पढ़ आए वो language को अभी acquire का रहा है दो महीने बाद तीन महीने बाद वो language को सीखना बंद कर देगा यह एक temporary situation है कि वो अभी क्या का रहा है she is living in Mumbai for the moment वो Mumbai में आजकल रह रही है for this moment अब मेभी वो actual जह है उसका जो permanent address है वो किसी और शहर का हो लेकिन आजकल जह है वो Mumbai में रह रही है तो एक temporary event को बताने के लिए हम इसका इस्तमाल करते हैं next one we are currently traveling around the Australia maybe we are from the Pakistan and we are traveling to the Australia so that is the temporary event so जब हमने कुछी भी temporary event को बताना है किसी भी आरजी किसम की situation को बताना है उसके लिए present content instance का इस्तमाल किया जाता है उसके किस तरीके से इसे इस्तमाल करना है वो already मैं आपको बता चुका हूँ I am drinking too much coffee these days मैं आज कल काफी काफी जादा पी रहा हूँ मैं भी उससे पहले मैं काफी इतनी जादा नहीं पीता हूँ तो एक temporary event को बताने के लिए हम लोग present content instance का इस्तमाल करते है move down to the next thing fixed future arrangement ऐसी बाते हैं जो मुस्तक्बिल में हम लोगों ने उसके मतलिक एक fixed time table बना लिया हो कि यह हम मुस्तक्बिल में लाजमी करेंगे उसके लिए भी हम present continuous का इस्तमाल करते है future event है लेकिन fixed arrangement है fixed time table है यह आपने अपने माइड में लाजमी याद रखनी है I am getting married in January यह January जो है मुस्तक्बिल का तो जरूर है लेकिन एक fixed arrangement है future की तो जब आपने future की fixed arrangement याई मुस्तक्बिल में कोई बाद बता नहीं है उसके लिए present continuous का इस्तमाल करना है जब वो आपके पास एक arrangement fixed हो चुकी हो वो बाद आपने एक time table में लेकर आ चुकी है यह हमने उस month में या उस time पर लाजमी करना है he is visiting his parents tonight ठीक है वो आज राज है वो अपने बालजायन से जाके मिलेगा she is not going to the birthday party next weekend वो अगले हफ़ते birthday party पर नहीं जाएगे यह एक future का event है लेकिन fixed event है कि कि वो उसने mind में बना लिया कि अगले हफ़ते जा है उसके लिए present continuous का इस्तमाल करना है fourth one पर आते हैं कोई भी annoying behavior by using these words like always, forever and constantly we can utilize these words in our writing so जब कभी हमने किसी annoying behavior को बताना हो by using these words तो हम लोग भी क्या करते हैं present continuous tense का इस्तमाल करते हैं for example he is constantly talking annoying behavior with the word constantly तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं हम उसको present continuous tense में इस्तमाल करते हैं she is always coming late to the class again annoying behavior है disturbing behavior है with the words like always my sister is always leaving the kitchen in a mess मेरी जब बहने kitchen का जब भी इस्तमाल करती है वो kitchen को काफी जदा messy हालत में छोड़ देती है तो क्या हुआ कि जब कभी आपने किसी annoying behavior को भी बताना है by using these words उसके लिए भी present continuous का इस्तमाल किया जा सकता है तो हमने यहां पर देखा कि हमारे usages क्या है और अब हम लोग अपनी next slide पर जाता है जिसके अंदर हम further discuss करेंगे वो कौन से verbs हैं वो कौन सी conditions हैं जिसके अंदर present continuous का इस्तमाल नहीं किया जा सकता पहले तो हम लोग यह बढ़ते रहे हैं कि कहां पर present continuous का इस्तमाल करना है बलके अब इस slide के अदर हम एक और tricky चीज़ की तरफ जाएंगे कि present continuous का इस्तमाल कहां पर नहीं करना जी हां कहां पर इसका इस्तमाल नहीं करना इसका इस्तमाल हम लोगों ने यह मैंने slide बना रखी है कि इसका इस्तमाल stative verbs के साथ नहीं करना stative verbs कौन से होते हैं stative verbs non continuous form में होते हैं इनको continuous form में लिखा ही नहीं जा सकता इसलिए हम लोग stative verbs को present simple tense में लिखते हैं बजाए के present continuous tense में आएं इस स्लाइड को देखते हैं stative verb show a state of being that does not show a quality of change यह change होने की quality को show ही नहीं करते हैं तो that is why हम continuous में कैसे इसे लिख सकते हैं continuous में तो उसको जह है वो changing यानि temporary situation को change करते रहे दिखाया जाता है these verbs can stay in simple present tense for example यह हमारे पस stative verbs की different types हैं जानि एक categorize कर दिया है थोड़ा सा कि communication जैसे agree word है promise loves है surprise word है यह appearance related जैसे seem loves है look loves है appear loves है sound loves है यह resemble है कोई feelings वह बताने वाले words है जैसे like है love है hate है detest करना है ठीक है या want loves है आपकी जितनी five senses हैं जैसे hear करने की है smell करने की है आपकी taste करने की है इनके साथ हम लोग continuous form यानि ing is mr का इजाफा नहीं करते बलकि इसको simple present type verb की first form के साथ इसको लिखा जाता है इसे continuous form में आपने नहीं लिखना forget है believe है understand है know है जो thoughts और opinions है वो भी stative verbs की category में आते हैं इन भी simple present tense में लिखना है present continuous tense में नहीं लिखना देखे मैंने सामने लिख दिया है warning do not use present continuous with the stative verbs stative verbs के साथ कहीं में भी ने देखना अगर stative verbs की details देखनी है Google पे देखिए Google पर सर्च कीजिए stative आपके पास complete list आजाएगी stative verbs कौन कौन से हैं यहां पे कुछ मैंने बता दिये हैं जितनी भी आपके कुछ other stative verbs हैं जैसे depend करना recognize करना cost या include या contain अब आ जाते हैं कि इसकी practical examples के ओपर इसकी कौन कौन सी examples हैं आपको यहां पे मैंने बता दिया he is loving this mobile game क्या यह sentence दरुस्त है नहीं यह sentence गल्थ है क्योंकि जो love है यहां पर हमने देखा कि हमारे पास यह feelings को बताने वाले जितने verbs होते हैं वो हमारे पास mostly क्या होते हैं कि हमारे पास वो stative verb है love जा है वो एक stative verb है तो इसको क्या कर देंगे he is loving के वज़ए हम इसको change कर देंगे बलके इसके बज़ए हम लोग लिख देंगे he loves this mobile game क्योंकि यह इसके साथ हम लोग ने present continuous का इस्तमाल नहीं करना क्योंकि जो भी हमारी जो feelings है जैसे कि यह love या hate detest करने की feeling है यह stative verb की category में आती है और stative verb को तो हम continuous form में use ही नहीं का सकते हैं तो यह इस्ता हो जगा he loves this mobile game ब she is liking the to drive fast यहां पर यह sentence गलत है क्योंकि जो like करना है यह भी stative verb है she likes to drive fast यहां पर हमारे पार stative verb जो है वो different हो जाएगा a love of bread is costing 90 rupees तो यह हमारे पास जो is costing है क्योंकि cost यह भी stative verb है तो is costing नहीं हो सकता continuous form में नहीं हो सकता simple present tense में लिखेंगे cost 90 rupees तो यह आपके पास present continuous के जो है कहां पे इस्तमाल नहीं करना लोग आपको बताते present continuous कहां पे इस्तमाल करना है मैं आपको साथ में यह भी बता रहा कहां पे उसका इस्तमाल नहीं करना यह ना हो कि आप present continuous tense को हाँ जगाना शुरू कर दें I am belonging to human race belong करना यह भी stative verb है तो I belong हो जाएगा I belong to human race तो यहां पे वो इस तरीके से stative verb का इस्तमाल किया जा रहा है अब हमारे पास आ जाता है mcdonald's का जो हमारे पास एक है I am loving it आप advertisements देखते हैं mcdonald's की advertisement भी देखी होगी उसके अंदर कहता है mcdonald's I am loving it तो जब मैंने यहां पे का कि love जो है यह तो stative verb है तो यह यहां पे loving कैसा हो गया एक second के लिए आप भी सोचें के mcdonald's आले जहें उन्होंने फिर I am loving it क्यों कहा है advertisement में अपने उसका जवाब यह है कि आपके पास जितनी advertisement होती है movies होती है theaters होते है they do not follow the grammatical patterns वो grammatically bound नहीं होती day to day life में आप ऐसे words देखते हैं जो grammatically incorrect होते हैं लेकिन उनको बोलने से grammar अपनी जगह से हिल नहीं सकती grammar का rule यह है जो stative verb है वो हमारे पार present simple tense में ही आएगा वो हमारे पर present continuous stance पे नहीं हो गया चाहे जितने मर्ज़ी गलत अलाम चीज़ हो जाए लेकिन grammar के rules अपनी जगह से नहीं हिल सकते हैं तो यह grammar का rule है यहां पर यह grammatically इनका जो slogan है वो गलत है आपको शायद पहले ना बता हो लेकि मैकडोनर्ड का grammatically यह slogan गलत है क्योंकि जो love है वो stative verb है और जो loving नहीं हो सकता यह simply love होगा क्योंकि यह एक feeling को बता रहा है तो यहां पर यह confusion कुछ गलत अलाम expressions exceptions कह सकते हैं कि हमारे पास कुछ exceptions हैं हमारी इस society के अंदर इन exceptions को हमें accept भी करना पड़ता है as a part of this society लेकिन वो grammatically incorrect होते हैं तो मेरे हैल में यहां तक हम लोगों को यह present continuous का जो है यह clear हो गया है अब हम अपनी next slide के उपर जाते हैं ताकि हम अपने spelling errors को भी देख सकें so dear viewers मैंने कोशिश की है कि next slide जो अभी आपके पास आ चुकी है इस slide के ओपर spelling mistakes बता दी जाए ताकि आप लोगों की जो grammatical mistakes आती हैं spelling mistakes आती हैं उनको कम से कम किया जा सके आपको वो rules बता दे जाएं कि जिसके जिसके next time आप वो errors मत करें तो आज present continuous के spellings हैं और इनके spelling की कुछ rules हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूं जिसके बाद आप कभी भी इसको नहीं बोलेंगे तो आए हम लोग start करते हैं सबसे पहले rule number one जो है most verbs are formed by adding ing to the basic present continuous में maximum जो verbs हैं ing लेते हैं और उसके साथ ही वो उनकी continuous form जैसे जब work है उसके साथ ing place होता है तो वो working हो जाता है read है तो वो ing के साथ reading हो जाता है walk है तो walking हो जाता है eat है तो eating हो जाता है play है तो playing and do है तो वो doing हो जाता है अब ये तो हम लोगो वो already पता है क्या नहीं पता वो next वाले में हम लो होगा ends in IE अगर वो IE पे end हो रहा है तो उसको change करके आप Y में convert कर जाएगे जैसे lie है तो Y उसके end में आ जाएगा जब उसको continuous form में change करेंगे तो वो lying हो जाएगा die है D IE die है तो वो dying हो जाएगा IE को हम skip कर देंगे उसके मतबादल हम लोग Y add कर देंगे ये बात आपको देखने वाली है tie है तो वो tying हो जाएगा तो T का T IE tying जो है उसमें IE skip हो जाएगा और उसको replace कर देगा Y तो ये एक उसका rule है ये देख लीजेगा if the base will end in IE change IE to the Y तो इस तरीके से आपने उससे change कर देना है फिर हम third one पर चलते हैं third one हमें क्या state कर रहा है उसको देख लेते हैं if one syllable verb one syllable verb कौन से होते हैं syllable कहते हैं sound को जिनका एक sound जिसको one sound one utterance में आप लोग बता सकते हैं वो हमारे पास क्या होते हैं one syllable words होते है two syllables जिसमें दो आपके sounds आते हैं three syllables जिसमें three आते हैं जैसे के for example आपके पास एक word है stop ये one syllable word है pre face इसके दर देखें दो सांस आपके दो sounds आ रहे हैं pre face ऐसे कहना पढ़ रहा है और a class है beautiful अब इसमें three syllables आ रहे हैं तो ये syllables sound patterns होते हैं details में आप इससे google पर भी देख लीजेगा यहां पर मैंने एक आपको इसका crux बता दिया है कि one syllable verbs कौन से होते हैं जो एक ही sound में utterance हो सकते हैं एक ही sound में बोले जा सकते हैं one syllable words end in constant plus stress vowel plus constant double the last letter अगर वो इस pattern में आ रहे हों कि पहला इसका इसका असानी से बता रहे हों cvc pattern में constant stress vowel और constant अगर इस pattern में आ रहे हो तो last वाला जो है उसका वो letter double कर देना यानि के दो constants ने एक vowel को घेरा हो दो constants के दरम्यान में एक vowel हो और वो stress vowel हो जैसे के stop इसके अंदर जो vowel है यह हमारे पास ओओ इसके अपर stress आ रही है तो इस तरीके से यह देखेंगे stop S आखरी तीन वर्ल देखने हैं पहले वाली देखने हैं सिर्फ आखरी जो तीन लैटर जा उनको देखना है cvc pattern में क्या वो cvc pattern में है यह देखें जो है हमारे पास stop क्या है कि हम लोग ती हमारे पास constant है p भी हमारे पास consonants है consonants हमारे पार टी और पी दोनों consonants है और on the contrary जो o है वो हमारे पास vowel है उस stress vowel है तो हमने क्या किया है जब हमने देखा वो CVC पैटर में है और last one उसका जो वावल है वो हमारे पास stress वावल है ठीक है उस पे जोर दे के बोला जा रहा है तो हम उसको क्या करते है उसका जो last letter होता है उससे double कर देता है stop है तो वो stopping हो जाएगा अब देखें begin को analyze करें ठीक है begin के last three words को pick करें एन consonant है जी consonant है और आई जो है वो हमने पस वावल है और यहाँ पे begin इसमें जो आई है यह हमने पस stress वावल है तो हम क्या करेंगे इसको beginning कर देंगे जो last word है begin double न आई एन जी beginning हो जाएगा इसी दीके से run यह ही तीन लवज है आर consonant है एन consonant है और यू हमने पास stress व pattern में तो आपको पता चल जाएगा आर यू एन ठीक है यह यू जो है वो हमारे पस stress वावल है और दो consonant ने इसको गहरा वे तो हमारे सार ने बताया था तो इस तरीके से जब आए तो last letter जो है वो double हो जाएगा बात clear होती जा रही है बच्छे अब देखे put यह समें भी तीन है तो हम इसे क्या कर देंगे putting कर देंगे आखरी love जो है उसे double कर दिया जाएगा इसी दीके से swim है तो वो swimming हो जाएगा बात clear होती जारी है ना बच्छे ठीक है आप सब देखते जाते हैं dear viewers किस तरीके से हम आसानी से इसको करते जा रहे हैं CVC pattern में अगर किसी भी one syllable verb के आखर म CVC pattern हो और उसका vowel stress vowel हो तो last का जो word होगा उसको हम लोग double कर देंगे लेकिन एक condition होती है जिसमें CVC pattern भी आ रहा है दो constant ने एक vowel को गहरा भी हुआ है लेकिन वो stress vowel नहीं है तो फिर आप last डबल नहीं करेंगे ये भी उसका एक rule है कि जब CVC pattern में vowel हमारे पास अगर stress ना हो unstressed vowel ह तो उसको हम लोग last को double नहीं करेंगे फार नहीं पर एक लफ़ है open देखें ए जो है ये हमारे पास vowel है और consonant P और N हमारे पास consonant है लेकिन इसमें जो stress है वो O पे जा रही है ए पे stress नहीं हा रही हमारे पाँ तो ये unstressed vowel है तो इसके साथ हम लोग क्या करेंगे इसके साथ हम लो हो क्या होता जा रहा है हमारे पास E जा है वो vowel है P और R है वो हमारे पास consonants है लेकिन ये stress नहीं है तो इसके साथ simply हम लोग क्या करेंगे whisper कर देंगे तो आपको ये बार समझने में असानी हो जाएगी कि CVC pattern किसी भी word के last में three words है अगर वो CVC pattern में है और उसका vowel stressed vowel है तो फिर उसका last letter को double करना है otherwise उसको double नहीं करना मेरे हैल में आपको ये बार dear viewers समझ आती जा रही होगी अब next पर आते है if the base verb ends in a vowel consonant and plus E यानि उसके last three letters है वो एक last E है और उससे पहले एक consonant आ रहा है और उससे पहले एक vowel आ रहा है तो उसमें से E को आपने remove कर देना, omit कर देना जैसे drive अब देखें इसके last में E आ रहा है, rule के मताबिक E आ रहा है, constant V आ रहा है, जी हाँ, इसमें V भी आ रहा है, consonant के हसाब से और वावल है आ रहा है, वो भी आ रहा है, तो वो कहते है कि अगर किसी letter में last हमारे तीन vowel plus consonant plus E हो तो उसमें E को drop कर देना जब continuous form में लेकराना है, जैसे drive है, तो driving हो गया, E निकल गया इसका, come है, c o m e come है, तो वो ये coming हो गया, E drop कर दिया, share में sharing को जब continuous किया, तो E drop कर दिया, consonant है और E है, तो हमने देखा कि जब इसको continuous stage में लेकर जाना है, continuous form में लेकर जाना है, तो E को हम लोगों ने drop कर दिया, ये हमारी grammatical error आ सकते हैं, और फिर हमारे पास base verb है, base verbs को अगर हम लोग define करते हैं, तो if base verb ends in Y, then the final letter Y remains the same, अगर आखर में Y आ जाता है, तो वो उसी तर crying हो जाएगा और play है तो वो playing हो जाएगा, carry है तो caring हो जाएगा, say है तो वो saying हो जाएगा, तो यहां तक मेरे ख्यार में spelling errors आपको मैंने completely बता दी हैं, इसके spelling errors में mostly जो है, वो students कुछ गलतियां करते हैं, जिनको summarize करके मैंने यहां पे एक tabular form में आपको बता दिया है, अब ह सबसे हमारे grammatical errors हो सकते हैं, जो हमारे MCQs competition या competitive examination में जब कभी या हमारे academics में भी हमारे पास जब MCQs form में आते हैं, तो हम वहां पे गलती कर सकते हैं, तो यह errors को define कर दिया जाता है, आज मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें सबसे पोन को न से errors आ सकते हैं, जो आप errors को remove क कि अपनी writing को और अपने academic marks हैं या competition को marks हैं, उनमें higher score कर सकते हैं, तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, present continuous में हमारे पास verb incorrect हो सकता है, जी हां, जो आपको बस main verb है, वो हमारे पास वल्थ हो सकता है, जैसे कि statement मैं एक लिखती है, he is play cricket, तो यहां पे आपको automatically पता चल गया होगा कि continuous में तो verb की first form के साथ ing आता है, तो यहां पे तो play लिखा हो है, तो इसको क्या होना चाहिए था, इसको playing होना चाहिए था, तो आप इसके options में तो देखिए, option में से कौन सा आपको ठीक लग रहा है, gdr viewers, option में हमारे पास जो बी है, यह हमारे पास ठीक है, he is playing cricket तो यह verb incorrect आपके पास आ सकता है, इसको आपने rectify करना है, इसको ठीक करके आपने लगाना है, to be missing, हमारे पास जो is, am, are हो सकते हैं, वो missing हो सकते हैं, ठीक है, जैसे के अली not working, तो यहां पे वो एक आपको यह दे सकता है, dash, कि आप इसमें बताए, appropriate किसम का हमारे पास to be कौन हो सकता है, तो आप इसमें is है, am है, are है, was है, आपको आरेड़ी पता है, कि अली एक singular है, तो इसके साथ is आएगा, तो यहां पे हमारे पास जो ठीक होगा, वो is होगा, यह वाला हमारे पास जो ठीक होगा, फिर next पे हम आते हैं, to be incorrect हो सकता है, यानि कि वो noun, pronoun के लिया से incorrect ह सकता है, singular के साथ plural लग सकता है, plural के साथ singular लग सकता है, जैसे कि ECT, एहमद अचर is good friend, तो जब एहमद अचर two different identity है, to different noun है, तो इसके साथ तो हमारे पास क्या होना चाहिए था इसके साथ तो हमारे पास और आना चाहिए था तो यहां पर इस लगा हो है तो यह हमारे पास incorrect हो सकता है इसको ठीक कर सकते हैं यह तीसरी टाइप है जिसके थुरू हम लोग अपने present continuous के errors को ठीक कर सकते हैं अब अब हम आते हैं next one spelling errors हो सकत है कि जो spelling कैसे ठीक किया जा सकते हैं उनके errors क्या है या उनके rules क्या हैं जिसके कैसे हम उसे ठीक कर सकते हैं तो अभी हम उसमें word पर कहते हैं beginning जिसमें हमने CVC pattern लगाया था stress vowel तो last one हमने उसे double करना था बिगन है तो वह beginning हो जाना चाहिए था इसमें double N जहाँ पर आना चाहिए था लेकिन option में हमारे पास गलती आ सकती है हमारे पास जो पाकिसान में हमारे सा M.D.Cat है उसमें भी last two times में हमारे स्पैलिंग मिस्टेक्स आई हैं आपके पास जिते में competitive exams होते हैं academics होते हैं उसमें spelling mistakes आपको दी जाती हैं जिसमें से आपने choose करना होता है कौन सा spelling ठीक है तो यह उसके लिए भी आपके लिए preparation हो सकती है यहां पे तो जब आपको पता है CVC method में जिसमें vowel हमारे पास stress होता है तो आपने क्या करना है उसमें double N का इसमाल क यह करना था last letter double कर देना था तो उस लिहाज से तो यह double N होना चाहिए था चलें इसके option देखते हैं option आप देखे मुझे मुझे बता सकते हैं इसमें dear viewers कौन सा option जाता ठीक है इसमें हमारे पास B E G double N इसमें double N तो है लेकिन इसमें beginning का I नहीं है यह cross हो गया यह भी हमारे पास double I यह भी नहीं ठीक जिसमें double N आ रहा है जी हां last one यह हमारे पास true है C option इसके पास true है आप मेंसे जिस बचे ने C कहा है जिस student ने C कहा है he is right now move down to the permanent situation permanent situation क्या होती है जो हमारे पास present simple tense में आती है permanent situation तो हम लोग present continuous में देते ही नहीं है present continuous में तो temporary situation होती है जिसमें आपको आर्रेडी बताया है I play cricket उससे मराद है कि यह मेरी habit है मैं cricket खेलता रहता हूं लेकिन I am playing cricket इससे मराद एक activity है कि अभी मैं खेह रहा हूं शायद एक घंटे बाद दो घंटे बाद एक दिन के बाद यह खत्म हो जाएगा तो permanent situation को तो आपने लिखना ही नहीं है इसके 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 आपने लिविंग इन जहलम मैं जहलम में रहता हूं यह permanent situation permanent situation तो continuous में आई नहीं सकती इसको हम लोग क्या करेंगे इसमें हमारे पास I lives, lived, live और has lived, has lived तो कट गया, lived भी कट गया, lives है और live है यह दोनों हमारे पास ठीक हो सकते हैं लेकिन हमारे पास pronoun तो जह है वो क्या है हमारे पास I है तो I के साथ हम लोग क्या करेंगे हम इसके साथ C क्योंकि I के साथ जो है वो S E I S का इजाफा होता फिर हमारे पास स्टेटी वर्प को और पड़ के आ चुके हैं इसको देख लीजएगा आप भी पेपर की प्रिपरेशन से पहले के स्टेटी वर्प कौन-कौन से होते हैं जैसे मैं आपको बताया था फीलिंग है जा आपके पास ऑपीनियन है थौर्ट है वह स्टेटी व बैगराउंड पता है स्टेटी वर्प नौन-कौन्टनियस फॉर्म में होते हैं उनके साथ हम आई एंजी का इस्तमाल कार ही नहीं सकते हैं तो हम क्या करेंगे शी लव तो कट गया विल लव भी कट गया लव और लवस है क्योंकि यह सिंगल लहर तो इसके साथ लवस होगी इससे पहले आपने बहुत कम वीडियो में इतनी डिटेल में इस चीज़ को डिसकस किया होगा कि हमने उसके एर्रस भी देखे हमने उसके स्पैलिंग मिस्टेक्स भी देखी हमने देखा कि उसका अर्दू में यह हिंद्री में कहां पर इस्तमाल किया जाता है उसकी ए अपने डिटेल में देखा और इस से आपका नॉलिज में इजाफा हुआ होगा तो अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगी हो तो करने लाइक शेर और सब्सक्राइब कर दिया करें ताकि हम नेक्स टाइम से जादा मेहनत से और जादा जोश के साथ हम लोग आपके लिए व ओल्विड़ वीडियो